हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उच्च माध्यमिक स्कूलों में शिक्षक होंगे बहाल, लेकिन इससे भी बड़ी खबर है कि ये BPSC के माध्यम से संभावना है होने की। तो पूरी खबर पढ़ते हैं और सबसे बड़ा सवाल है कि ये खबर को लोग कहेंगे कि कहाँ है, तो ये पटना एडिशन में नहीं है। आप आज के ऑनलाइन पेपर हिंदुस्तान के सासाराम एडिशन में आप इसको देख सकते हैं। तो मैंने उसी से डाउनलोड किया है। तो जिले के उच्च विद्यालयों व प्लस टू विद्यालयों में अब नियमित शिक्षकों की बहाली ली जाएगी। चयन प्रक्रिया BPSC यानी बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा के माध्यम से होगी। इसे लेकर शिक्षा विभाग ने पत्र जारी कर स्थानीय विभाग को जिले के सभी हाई व प्लस टू स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पदों की सूची तलब की है। नई व्यवस्था के तहत चयनित होने वाले शिक्षकों को पुराना वेतनमान मिलेगा। बहाली रिक्त पदों के लिए होगी। पूर्व से स्कूलों में कार्यरत नियोजित शिक्षक अपने स्कूलों में कार्यरत रहेंगे। उच्च विद्यालयों व प्लस टू स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पदों को देखते हुए विभाग ने यह निर्णय लिया है ताकि विषयों के अनुसार शिक्षकों की बहाली BPSC द्वारा आयोजित परीक्षा के आधार पर ली जा सके। BPSC द्वारा शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया अन्य विभागों की तरफ प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर होगी। इसके लिए अभ्यर्थियों को बीएड होना अनिवार्य है। मेरिट के आधार पर नियुक्ति न होकर अभ्यर्थियों को चयन प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। शिक्षा में सुधार को ले विभाग ने बनाई रोड मैप। हाई स्कूलों व प्लस टू स्कूलों में लगातार गिरती शिक्षा व्यवस्था को लेकर विभाग ने एक रोड मैप बनाई है, जिसमें हाई स्कूलों व प्लस टू स्कूलों के रिक्त पदों के नियोजित के बजाय नियमित शिक्षकों की बहाली होगी। बहाली प्रक्रिया में पारदर्शिता रखने सहित अन्य प्रक्रिया के लिए चयन समिति का गठन किया जाएगा। अहम बात है कि नियुक्ति प्रक्रिया में पूर्व से स्कूलों में कार्यरत नियोजित शिक्षक भी इसमें शामिल हो सकेंगे। इसके लिए इन्हें अनुभव के आधार पर अलग से अंक दिए जाएंगे। यदि वे पूर्व से पदस्थापित स्कूलों में सेवा देना चाहते हैं तो यथावत बनी रहेगी। बहाली रिक्त पदों की संख्या व विषयों के आधार पर की जाएगी। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद शिक्षा विभाग ने इस कार्य कर, करना शुरू कर दिया है। विभाग रोड मैप के अनुसार पहले तो उन सभी स्कूलों से रिक्त पदों की संख्या मांगी है जहां शिक्षकों के पद खाली हैं। विद्यालयों में कई विषयों के नहीं मिल रहे शिक्षक। जिलों के कई विद्यालयों में कई विषयों के शिक्षक नहीं मिल रहे हैं। ये सासाराम जिला का है। विज्ञान, गणित, अंग्रेजी व कई अन्य विषयों के काफ़ी सारे पद जिले से वर्षों से रिक्त पड़े हैं। कई स्कूलों में इन विषय के शिक्षक नहीं के बराबर, कहीं भी तो चार पाँच क्लास शुरू है जो कि में एक या दो शिक्षक पदस्थापित। अभी नौवीं की पढ़ाई जिले के सभी पंचायतों में शुरू कराने की कवायद हो रही है, जहां शिक्षकों की कमी आड़े आ रही है। इस स्थिति को निपटने के लिए 2012 व 2000 शिक्षकों की बहाली के लिए आवेदन भी लिए गए, लेकिन अभ्यर्थी नहीं मिले। 2018 में शिक्षकों के रिक्त पदों को देखते हुए अतिथि शिक्षकों की बहाली भी शुरू हुई, फिर भी काफ़ी सारे पद रिक्त ही रह गए। इसीलिए विभाग ने शिक्षा में सुधार के लिए शिक्षक बहाली की तैयारी की है। तो रिक्त पदों के आलोक में BPSC से बहाली होगी, पुराने वेतनमान पर होगी। कई विषयों के शिक्षक नहीं रहने से प्लस टू और हाई स्कूल के बाधित है। ये हैं डीओ रोहतास प्रेमचंद। हाई स्कूलों में प्लस टू शिक्षकों की काफ़ी पद रिक्त हैं। शिक्षकों के रिक्त पदों की संख्या विभाग को उपलब्ध कराई जाएगी।
और क्या है, जो विभागीय निर्देश उसका पालन किया जाएगा। विभाग शिक्षा सुधार के कई स्तर से तैयारी की है। तो बड़ी खबर क्या है, शिक्षकों की है जो कि बहाली होगी BPSC के माध्यम से, और जो नियोजित शिक्षक है उन्हें अनुभव के आधार पर अलग से अंक दिए जाएंगे। तो ये उन लोगों के लिए भी अच्छी खबर है जो नियोजित शिक्षक है उनको भी मौका मिलेगा, और जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी उसके लिए भी, क्योंकि ऐसी संभावना दिख रही थी कि अब शायद है जो कि सरकारी बहाली शिक्षकों की नहीं होगी, लेकिन अच्छी खबर है। और इसी अच्छी खबर के साथ धन्यवाद।